Hello aspirants, I welcome you all at Parcham classes. देखिए, आज के सेशन में हम लोगों को वीकली फाइनेंस अफेयर करने हैं। कल किसी वजह से क्लास नहीं हो सकी थी, वैसे मंडे शाम को सात बजे ये होती है, लेकिन किसी वजह से, क्योंकि मैं बिल्कुल ठीक नहीं थी, इल हेल्थ की वजह से मैं कल ये क्लास आप लोगों को प्रोवाइड नहीं करा सकी, तो आज करवा रही हूँ। आज की क्लास में हम नौ मई से लेके फिफ्टींथ मई तक के सारे वीकली, इस वीक में जितने भी फाइनेंस और इकोनॉमिक्स की दुनिया में जो भी खबरें घटी हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, बहुत सारी न्यूज़ नहीं है, बहुत छोटी-छोटी सी न्यूज़ है, बहुत ज़्यादा कुछ इतना इस हफ्ते में हुआ नहीं है, पर जो भी हुआ है हम उसको जानेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपको सवाल बुक के बारे में बहुत बार बता चुकी हूँ, एक बार फिर बताती हूँ। ये Current Affairs की ऑब्जेक्टिव बुक है, जहाँ आप पूरे साल के Current Affairs को Quarterly बेसिस पे प्रैक्टिस कर सकेंगे। इस बुक को चार सेक्शंस के अंदर आप लोगों को प्रोवाइड कराया जाएगा। ये हार्ड कॉपी नहीं है, ये सिर्फ Softcopy है, जिसमें आपको क्वेश्चन के साथ उनका एक्सप्लेनेशन भी पीडीएफ्स में मिलेगा। ठीक है, और जिन बच्चों ने Subscription लिया है वो Parcham App से इस बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। जिन लोगों ने Subscription नहीं लिया है उनको Quarterly पीडीएफ्स जो हैं वो parchamclasses डॉट इन से आप लोगों को मिलेगी। ठीक है, कुछ कोर्सेज जो हैं आपको बता देते हैं। एसएससी जनरल अवेयरनेस का कोर्स चल रहा है हमारा विद रिसेंट अपडेट्स। इसके अंदर सारा हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी सब कुछ कवर किया जा रहा है। एंड एक कोर्स जो है वो इकोनॉमी का कोर्स चल रहा है, जिसके अंदर सारी वीडियोस रिकॉर्डेड होंगी। दोनों ही बैच पूरा रिकॉर्डेड बैच है, यानी डे वन पे सिलेबस आपके हाथ में होगा और बहुत ही बेहतरीन कोर्स पूरी टीम ने मिलकर तैयार किया है। दोनों ही कोर्सेज पे अगर आपको दस प्रतिशत का ऑफ चाहिए देन यूज कोड पायल टेन। ठीक है, अभी देखते हैं आज की क्लास में हमको क्या पढ़ना है। हमें ये पढ़ना है कि भारत सरकार ने बोट मॉडल को फिर से शुरू करने की बात की है। ये बोट मॉडल क्या है, किस चीज के लिए है, उसको समझेंगे। फिर financial stability and development council की ट्वेंटी सेवेंथ मीटिंग हुई है। ये एफएसडीसी क्या है, मीटिंग में क्या बात हुई, अपने लिए कोई फालतू, हम फालतू बात नहीं करेंगे। क्या बात हुई, कोई बात नहीं, जब वो बातें कागजों में होंगी, जब वो बातें हकीकत में आएंगी तो फिर से न्यूज बनेंगी। जब वो चीजें इंप्लीमेंट होगी हम उसे तब देखेंगे। अभी ये एफएसडीसी क्या है इसके बारे में जानेंगे। उसके बाद आरबीआई और बाकी सेंट्रल बैंक ने ये कहा है हम गोल्ड होल्डिंग्स को रैंपिंग अप करेंगे, यानी इंक्रीज करेंगे। क्यों गोल्ड होल्डिंग के पीछे पड़े हैं, देखेंगे। उसके बाद इंडिया ने श्रीलंका को वन बिलियन डॉलर का क्रेडिट लाइन और दे दिया है। क्या होता है क्रेडिट लाइन, इसको समझेंगे। फिर एक्सचेंज ट्रेडेड कमोडिटी डेरिवेटिव जो है, सेबी ने फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स को ई टी सी डीज में इन्वेस्ट करने को कह दिया है। ई इनवॉइस की जो लिमिट है वो दस लाख से घटा के पांच लाख कर दी है। क्या है, दस करोड़ से घटा के पांच करोड़ कर दी है। क्या है ये ई इनवॉइस, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो ये न्यूज थी आज की क्लास की, हम एक एक करके सबको डिस्कस करते हैं।
हैं। सबसे पहले बोट मॉडल क्या होता है इसको समझो। देखो, इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट के लिए कुछ मॉडल्स बनाए जाते हैं। ये मॉडल्स क्या होते हैं? ये पीपीपी मॉडल होते हैं। क्या होते हैं? पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के मॉडल होते हैं। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मतलब सरकारी और पार्टनरशिप, हाँ, सरकारी और प्राइवेट लोग जो हैं आपस में मिलके किसी इंफ्रास्ट्रक्चर के काम को कर रहे हैं। जैसे सड़कें बनती है, सड़क बनानी है, रोड बनानी है, ठीक है, तो उसके लिए बोट मॉडल है या बहुत सारे और मॉडल्स होते हैं। बोट के अंदर क्या होता है? बिल्ड, ऑपरेट एंड ट्रांसफर। सरकार क्या करती है, किसी एक कंपनी को ठेका दे देती है, ठीक है। बोट में क्या होगा, किसी एक कंपनी को ठेका दे देंगे कि हाँ भाई तुम्हें ये ठेका दिया जा रहा है, तुम लोग इस सड़क को बनाओ यानी बिल्ड करो, उसके ऊपर टोल लगा दो तुम, ठीक है, यानी उसको ऑपरेट करना शुरू कर दो, जितनी भी गाड़ियां यहाँ से गुजरेंगी वो पैसा तुम्हारा होगा। मान लीजिए तुम्हारा सौ रुपया लगा है इस सड़क को बनाने में, तो जिस दिन तुम्हारे टोल से ये सौ रुपया पूरा हो जाए उस दिन तुम सरकार के पास ये ट्रांसफर कर देना। उस दिन ये जो सड़क है ये सरकार के नाम पे ट्रांसफर हो जाएगी और अब उस टोल कलेक्शन के अंदर गवर्नमेंट अपनी हिस्सेदारी लेगी, यानी गवर्नमेंट वो टोल कलेक्ट करेगी। इसको कहते हैं build, operate and transfer, BOAT model. इसमें फायदा क्या होता है गवर्नमेंट को? गवर्नमेंट को फायदा ये होता है गवर्नमेंट के सारे रिसोर्सेज बच गए, गवर्नमेंट को एडवांस में कुछ भी नहीं देना पड़ा, ठीक है, कुछ भी नहीं देना पड़ा। इसको कहते हैं बोट मॉडल। तो अब सारा सरकार क्या कह रही है कि हम इन्वेस्टर्स के अंदर ये लालसा पैदा करेंगे फिर से कि बोट मॉडल को आगे बढ़ाया जाए, कि बोट मॉडल पे काम ज्यादा करेंगे ताकि इसमें सरकार के रिसोर्सेज यूज ना हो। इसको कहते हैं बोट मॉडल, ठीक है। तो इसके अंदर क्या कहा जा रहा है, National Highway Authority of India इस चीज पे काम कर रही है कि बोट टोल मॉडल्स को हाईवे कंस्ट्रक्शन के लिए ज्यादा उसमें शेयर्स जो है वो इंक्रीज किए जाए, ठीक है। इसका रीजन क्या है, इसमें गवर्नमेंट के रिसोर्सेज सेव हो जाते हैं। बोट मॉडल जो एक कन्वेंशनल पीपीपी मॉडल है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल है, प्राइवेट एंटिटी ही यानी जो प्राइवेट कंपनी जिसको ठेका दिया है वो ही बिल्ड करेगी, वो ही इसको डिजाइन करेगी सड़क को, वो ही ऑपरेट करेगी और फिर अपना पैसा पूरा करने के बाद सरकार को ट्रांसफर कर देगी, ठीक है। दो तरीके के मॉडल होते हैं। दो तरीके के मॉडल क्या होते हैं, बोट टोल और बोट एनुइटी। बोट टोल और boat annuity. Boat toll model होता है और बोट एनुइटी मॉडल होता है। एनुइटी की मतलब क्या होता है, किश्तें, ठीक है। अब बोट टोल में क्या होता है, सरकार उस प्राइवेट कंपनी को क्या कहती है कि तुम ही इसको बिल्ड कर लो, तुम ही बिल्ड कर लो सड़क को, तुम ही डिजाइन कर लो, तुम ही ऑपरेट कर लो, और जब सारा पैसा तुम्हें मिल जाए तुम्हारा, जो तुम्हें जितना पैसा इकट्ठा करना था वो सब तुमने टोल से अगर कलेक्ट कर लिया, अगर तुमने टोल से वो चीज कलेक्ट कर ली तो आप फिर ये हमको ट्रांसफर कर देना।
बोट एनुइटी में क्या होता है, प्राइवेट कंपनी को कहा जाता है तुम इसको बिल्ड कर लो, तुम इसको ऑपरेट कर लो, ठीक है, मतलब सड़क चालू कर दो, लेकिन इसमें टोल कौन लेगा? टोल कहती है गवर्नमेंट हम लेंगे, और आपका जितना भी पैसा लगा है वो एनुइटी मॉडल पे यानी किश्तों पे हम आपका ये पैसा वापस करते रहेंगे, लेकिन टोल जो है इसमें हम लेंगे। This is boat annuity model. ऐसे बहुत सारे मॉडल होते हैं, hybrid annuity model, EPC engineering procurement model. अब इनके बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं। और कौन से होते हैं? EPC engineering procurement construction model. इसमें क्या होता है, सारा खर्चा गवर्नमेंट उठाती है, सारा खर्चा गवर्नमेंट उठाती है। गवर्नमेंट क्या करती है, बिडिंग करवाती है, अलग-अलग इंजीनियरिंग कंपनी को बुलाएगी, भाई हाँ भाई तुम कितने में काम करोगे। मान लो कंपनी ए कहती है हम तो एक करोड़ में आपकी सड़क बना के देंगे, ठीक है, बी कहता है हम तो पचास लाख में आपकी सड़क बना देंगे, तो बिड जो है इसको मिल जाएगा, डिजाइन देख के उसका बिड इसको मिल जाएगा। अब यहाँ के इंजीनियर्स को क्या कहा जाएगा कि भाई तुम अपने हिसाब से इसको बना लो और हम जो है आपको पैसा दे देंगे। ये होता है EPC model. Hybrid annuity model, annuity hybrid है मतलब दो का मिक्सचर है, इसमें बोट का और ईपीसी दोनों का मिक्सचर है। इसमें क्या होता है कि जो प्राइवेट डेवलपर कंस्ट्रक्शन करेंगे सड़क का, उसको चालीस प्रतिशत प्रोजेक्ट कॉस्ट मिल जाएगा और साठ प्रतिशत पैसा जो है बोट मॉडल के अनुसार उसको टोल कलेक्शन से कलेक्ट करना पड़ेगा। ईपीसी मॉडल में क्या हो रहा था, गवर्नमेंट पैसा दे रही है, गवर्नमेंट पैसा दे रही है, ठीक है, गवर्नमेंट क्या कह रही है कि पैसा हम देंगे, ठीक, ईपीसी मॉडल में, और तुम काम करो, ठीक है। और यहाँ पे बोट मॉडल में क्या था कि पैसा तुम टोल से कलेक्ट कर लेना। तो अब हाइब्रिड एन्युटी मॉडल में जो एयरपोर्ट्स होते हैं वो ज्यादातर इस मॉडल पे होते हैं। इसमें क्या कहा जाता है कि तुम चालीस प्रतिशत हमसे ले लो और साठ प्रतिशत जो है वो टोल से कलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो ये होता है हाइब्रिड एन्युटी मॉडल। तो इस तरीके से काफी सारे मॉडल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए होते हैं। अगली न्यूज क्या कहती है, financial stability and development council की रिपोर्ट है, न्यूज है, यानी सत्ताईसवीं मीटिंग इनकी हुई है। ये एक ऑटोनोमस बॉडी होती है जिसे दो हज़ार दस में बनाया गया था मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर, ठीक है। इसका काम क्या होता है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को मेंटेन करना, इंटर रेगुलेटरी कोऑर्डिनेशन को इनहेंस करना, promoting financial sector development, financial sector के डेवलपमेंट को प्रमोट करना, मतलब कुल मिला के फाइनेंस को और ज्यादा मजबूत करना है। इसके चेयरमैन कौन होते हैं, इस बॉडी के चेयरमैन फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। मेंबर्स में कौन होंगे, बहुत सारे मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स होंगे, ठीक है, इकोनॉमिक अफेयर्स के बहुत सारे मिनिस्टर्स होंगे। Head of all financial sector regulator, जितने भी बड़े-बड़े रेगुलेटर होते हैं ना, रेगुलेटर जो बाकी लोगों पे नियंत्रण करते हैं, जैसे आरबीआई सभी बैंकों पे रेगुलेट करता है, तो आरबीआई का गवर्नर इसका मेंबर होगा, नॉट चेयरमैन, मेंबर होगा, ठीक है, चेयरमैन फाइनेंस मिनिस्टर होंगे। फिर सेबी, सेबी जो फाइनेंस मार्केट का रेगुलेटर है उसका चेयरमैन इसका मेंबर होगा। फिर PFRDA pension fund regulatory development authority, इसका चेयरमैन इसका मेंबर होगा। फिर इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी, इसका चेयरमैन इसका मेंबर होगा। फिर IBBI insolvency bankruptcy board bureau, ये जो है इसका जो चेयरमैन है वो भी इसका मेंबर होगा। तो इस तरीके से ये लोग मेंबर होते हैं, ठीक है, और फाइनेंस मिनिस्टर इसका चेयरमैन होता है और काम इसका होता है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को बूस्ट करना। 2010 में इसका निर्माण हुआ है, ठीक है। उसके बाद अगली न्यूज है कि आरबीआई और बाकी बैंक्स को क्या कहा जा रहा है, अदर सेंट्रल बैंक जो है जितने भी दुनिया भर में है वो गोल्ड होल्डिंग्स को रैंपिंग अप कर रहे हैं, यानी इंक्रीज कर रहे हैं। 2010 में ये क्या कह रहा है कि जो गोल्ड है वो एनुअल बेसिस पे परचेज किया जाता था, ठीक है। इंडिया जो है उस वक्त भी 1999 से लेके 2021 के एंड तक 10 लार्जेस्ट ऑफिशियल बायर्स में से एक थे। हम गोल्ड को कंजम्पशन के तौर पे भी बहुत बाय करते हैं, ठीक है। आरबीआई का जो गोल्ड रिजर्व है वो 794.64 मैट्रिक टन 2023 में टच कर चुका है, जो पिछले साल की तुलना में 5% ज्यादा है। इसका रीजन क्या है? एक तो हमें अपना फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बढ़ाना है। आपको पता है इंडिया के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में क्या-क्या होता है। एक तो होता है गोल्ड, एक होता है फॉरेन करेंसी, फॉरेन करेंसी, एक होता है एसडीआर और एक होता है आरटीपी। ये चार चीजें फॉरेन रिजर्व में होती है। अब गोल्ड को हम इसलिए बढ़ा रहे हैं ताकि हमारा रिजर्व स्ट्रोंग रहे। हेजिंग अगेंस्ट फिएट करेंसी, ये क्या कह रहा है? कह रहा है कि गोल्ड जो है वो एक मतलब इसका इन्फ्लेशन बढ़ता जा रहा है, ऑल ओवर वर्ल्ड के अंदर इसकी डिमांड है, तो इसका जो इन्फ्लेशन है, इसके जो प्राइसेस हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है। तो हम भी एक कीमती वस्तु अपनी तिजोरी में रखना चाहेंगे। तीसरी वजह क्या है कि जो डॉलर है वो बहुत ही ज्यादा फ्लक्चुएट कर रहा है, स्टेबिलिटी नहीं है डॉलर के अंदर, इसलिए हम डॉलर को इकट्ठा ना करके हम एक कीमती धातु की तरफ जा रहे हैं, एक प्रीशियस स्टोन की, इस प्रीशियस मेटल की तरफ जा रहे हैं, ताकि हमारा रिजर्व जो है वो थोड़ा स्टेबल हो सके, ठीक है। फिर हम अपने पोर्टफोलियोज को डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं। हम सिर्फ यूएस डॉलर यानी फॉरेन करेंसीज के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रह सकते, क्योंकि इतनी ज्यादा अनसर्टेनिटी है कि कोई बता ही नहीं सकता कि डॉलर का कब क्या कब हो जाए। तो इसलिए हम डॉलर की जगह हम गोल्ड के ऊपर रिलाई करने की कोशिश कर रहे हैं। उसके बाद ये जो ट्रेंड है ये 1990 से लेके 2000 के आसपास भी शुरू हुआ था, लेकिन इस बार वाला जो ट्रेंड देखा जा रहा है ऐसा कभी नहीं देखा गया कि इतना गोल्ड इंडिया परचेज कर रहा है। इसके बाद इंडिया ने वन बिलियन डॉलर की क्रेडिट लाइन श्रीलंका को दे दी है। देखो एक चीज होता है लोन, लोन, ठीक है, एक चीज होता है ग्रांट और एक चीज होता है लाइन ऑफ क्रेडिट। तीन चीजें हैं। लोन के अंदर क्या होता है, लमसम एक ही बार में सारा जो अमाउंट है वो सामने वाली पार्टी को दे दिया जाता है और फिर उससे इंटरेस्ट लेते रहते हैं। हमने उसको प्रिंसिपल अमाउंट दे दिया और उससे हम इंटरेस्ट लेते रहते हैं। ग्रांट में क्या होता है, हमने किसी को पैसा दे दिया, मनी दे दिया, और ना तो हम प्रिंसिपल वापस मांग रहे हैं ना ही हम इंटरेस्ट वापस मांग रहे हैं, हमने एज अ गिफ्ट उसको दे दिया। लाइन ऑफ क्रेडिट क्या होता है, मान लीजिए किसी को चार सौ रुपए देने हैं तो हम एक बार में उसको नहीं दे रहे, सौ सौ करके चार साल में दे रहे हैं। This is line of credit. और इंटरेस्ट लेंगे, इंटरेस्ट लेंगे। तो इंडिया ने श्रीलंका को प्रॉमिस किया था, क्योंकि श्रीलंका में क्राइसिस थे, तो इंडिया ने प्रॉमिस किया था कि फोर बिलियन यूएस डॉलर हम आपको लाइन ऑफ क्रेडिट के माध्यम से देंगे, यानी हर साल थोड़ा थोड़ा देंगे। तो अब ये फिर से कहा जा रहा है कि इंडिया ने एक बिलियन डॉलर और अपने श्रीलंका को दे दिया है वहां के फाइनेंशियल क्राइसिस को सॉल्व करने के लिए। ठीक है, अब इसके अंदर क्या कह रहा है कि आईएमएफ भी जो है वो एक क्रूशियल रोल अपना रहा है, इंडिया, चाइना, जापान तीनों भी श्रीलंका की मदद कर रहे हैं। अब हमारे उसके साथ रिलेशन कैसे हैं चाइना के साथ, श्रीलंका के साथ? भारत और श्रीलंका ने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को साइन किया हुआ था, मतलब हमारे यहाँ से जो सामान वहां जा रहा है या वहां से जो सामान यहाँ आ रहा है, बहुत ज्यादा ड्यूटीज नहीं लगती हैं, बहुत ज्यादा टैक्सेस नहीं लगते हैं। डेवलपमेंट की अगर बात करें तो इंडिया के जो हाउसिंग प्रोजेक्ट्स हैं, इंडिया के जो हाउसिंग प्रोजेक्ट्स हैं to build houses in war affected area and state workers, India जो है मदद कर रहा है उनकी। फिर कल्चर, हमारे यहाँ पे स्वामी विवेकानंद का कल्चर शेयर किया जाता है, यानी स्वामी विवेकानंद का जो सेंटर है वो कोलंबो के अंदर बना है। बुद्धिस्ट हेरिटेज शेयर होता है, पीपल टू पीपल कनेक्टिविटी होती है। ठीक है, संघ मित्रा नाम से एक बहुत सारी लॉर्ड बुद्धा की टीचिंग्स शेयर की जाती है श्रीलंका के अंदर भी और इंडिया के अंदर भी। तो इस तरीके से हमारे कल्चरल रिलेशंस भी बहुत अच्छे हैं। डिफेंस की बात करें तो दोनों देशों के बीच में मित्र शक्ति और स्लाइनेक्स या नेवी की एक्सरसाइजेज होती हैं। मित्र शक्ति आर्मी की एक्सरसाइज है और स्लाइनेक्स जो है श्रीलंका इंडिया नेवी एक्सरसाइज, ये जो है ये दोनों देशों के बीच में एक्सरसाइजेज चलती हैं। अगली न्यूज है exchange traded commodity derivative. SEBI ने फॉरेन पोर्ट इन्वेस्टर्स को, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर को ये कह दिया है कि आप लोग एक्सचेंज ट्रेडेड कमोडिटी डेरिवेटिव्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। दो हज़ार बाईस के अंदर सेबी ने एफपीआई को ये कह दिया था आप पार्टिसिपेट कर सकते हो ताकि मार्केट की डेप्थ और लिक्विडिटी बढ़े। क्या मतलब हुआ, जो एफपीआई होते हैं जो कम समय के लिए भारत आते हैं, बहुत पहले उनको ये परमिशन नहीं थी कि आप हमारे डेरिवेटिव में पैसा लगाओ, आप हमारी कमोडिटी एक्सचेंज में पैसा लगाओ। लेकिन अब क्या कर दिया, अब उनको ये परमिशन दे दी कि आप भी हमारे यहाँ पे कमोडिटी डेरिवेटिव्स के अंदर पैसा। कमोडिटी डेरिवेटिव्स क्या होते हैं स्टूडेंट्स? कमोडिटी डेरिवेटिव्स ऐसे होते हैं, कमोडिटी का मतलब सामान, जैसे गोल्ड का, ठीक है, सिल्वर का, जैसे तूड़ी होती है जो गायें बकरी भैंसे जो खाती हैं, ठीक है, इसमें अच्छा जो खल बिनोले होते हैं, जो लोग गांव से बिलोंग करते होंगे वो समझते होंगे, ठीक है, जो कपास के अंदर वो गांठ सी निकलती है उनको खल बिनोला कहते हैं।
जो ग्वार है, बाजरा है, इनके अंदर ना ट्रेडिंग होता है, इनको कहते हैं कॉमोडिटी ट्रेडिंग। कॉमोडिटी मतलब वस्तुओं की ट्रेडिंग। और डेरिवेटिव का मतलब क्या होता है, जो रिसिप्ट्स हैं जिनकी आप खरीद बेच कर रहे हो, उनकी खुद की कोई वैल्यू नहीं है। बैकएंड में जो कॉमोडिटी है उसका प्राइस कम ज्यादा होने से उन पर्चियों की, उन रिसिप्ट्स की वैल्यू कम ज्यादा होती है। तो डेरिवेटिव का मतलब क्या होता है, ऐसे रिसिप्ट्स या ऐसे डॉक्यूमेंट्स जो किसी और से अपनी वैल्यू डिराइव करते हैं, ठीक है। तो क्या कह दिया है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स को कि अब आप लोग डेरिवेटिव्स के अंदर लगा सकते हैं पैसा, ठीक है। ये लिस्टेड होंगी, ये लिस्टेड होंगी, ठीक है, स्टॉक मार्केट के अंदर, तो वहाँ से एफपीआई भी जो है इसको खरीद सकते हैं, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट न्यूज क्या है, lowering the threshold limit of e invoice of bank to bank, business to business transaction. Government ने रिसेंटली, अब देखो क्या होता है, जब एक बिजनेस कंपनी दूसरी बिजनेस कंपनी को या एक बिजनेस वाला दूसरे बिजनेस वाले को कुछ ट्रांजैक्शन कर रहा है, पहले क्या होता था, 10 करोड़ की, कम से कम 10 करोड़ की ट्रांजैक्शन के बाद एक ई इनवॉइस जिसके अंदर उसकी सारी डिटेलिंग होगी ये जनरेट किया जाता था। तो कम क्या करती थी ये कंपनीज, 9 करोड़ तक की इनवॉइस, मतलब 9 करोड़ तक का ट्रांजैक्शन दिखाते थे ताकि इनवॉइस ना जनरेट करना पड़े और सारी डिटेल ना देके हम जीएसटी बचा सके। अब क्या कर दिया, बोले 10 करोड़ नहीं, जिनका आपस में 5 करोड़ का भी बिजनेस है उनको भी ई इनवॉइस जारी करनी पड़ेगी, इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइस जारी करनी पड़ेगी। इससे क्या होगा, आप टैक्स इवेजन को कर्ब कर पाओगे। बहुत सारे लोग और इसके अंडर आ जाएँगे जो अभी तक टैक्स को इवेड कर रहे थे, ठीक है, समझ रहे हो बात को। तो ये चीज यहाँ पे लिखी हुई है कि जीएसटी रिजीम के अंदर कंप्लायंसेस को इंक्रीज करने के लिए जो थ्रेशोल्ड लिमिट है वो 10 करोड़ से घटा के 5 करोड़ कर दी है। गवर्नमेंट ने और क्या किया है, ऑटोमेटेड रिटर्न स्क्रूटनी मॉड्यूल को भी रोल आउट कर दिया। मतलब क्या है, ये ऑटोमेटेड रिटर्न स्क्रूटनी मॉड्यूल क्या होता है, जो ऑटोमेटेड ये स्क्रूटनी मॉड्यूल है, स्क्रूटनी का मतलब होता है जांच, ठीक है, ए आर एस एम, इसका मतलब होता है जांच। क्या होता है, ये एक सॉफ्टवेयर है जिसके अंदर सारी स्क्रूटनी की जा सकती है, कौन किसको कितना ट्रांजेक्ट कर रहा है, कौन किसको कितना पैसा इधर उधर कर रहा है, कितने का बिजनेस इधर हो रहा है, ये सारी स्क्रूटिनाइज चीजें हैं, इनको स्क्रूटिनाइज्ड किया जा सकता है ऑनलाइन सिस्टम सॉफ्टवेयर से, ठीक है। तो क्या कहा गया है कि इसको भी ऑटोमेटिक कर दिया है, अपने आप डाटा एनालिटिक्स करता रहेगा, जिससे जीएसटी रिटर्न में अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है या कोई डिस्क्रिपेंसीज आ रही है तो उसको पकड़ा जा सके। ई इनवॉइस होता क्या है, ये एक सिस्टम है, बिजनेस टू बिजनेस इनवॉइसेज है, जहाँ पे जीएसटीएन यानी जीएसटी नेटवर्क लिमिटेड, ये वो कंपनी है जो जीएसटी नंबर प्रोवाइड करती है, इस कंपनी को इलेक्ट्रॉनिकली ऑथेंटिक डाटा मिलता है जीएसटी पोर्टल पे। ई इनवॉइस जो है ये जीएसटी पोर्टल पे जारी करना होता है। एक कॉमन स्टैंडर्ड बना हुआ है, फॉर्मेट बना होता है, उसी के, उस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग ही जो कंपनी वाले हैं, जो बिजनेस वाले हैं, उनको उसी फॉर्मेट के अंदर इसको ढालना होता है, ठीक है। और मतलब उसी फॉर्मेट के अंदर आपको अपनी सारी डिटेल देनी होती है। इसको कहते हैं ई इनवॉइस। जीएसटी पोर्टल पे और ई वे बिल पोर्टल के ऊपर इसको जारी करते हैं, ठीक है। तो बात समझ आ गई, ठीक। इनवॉइस रजिस्ट्रेशन पोर्टल के ऊपर आप अपनी इनवॉइसेस को जारी करेंगे। पहले 10 करोड़ की थ्रेशोल्ड लिमिट थी, अभी 5 करोड़ की कर दी। तो न्यूज तो आज की क्लास में इतनी ही थी। मैं कुछ क्वेश्चन पूछ रही हूँ, आज कम न्यूज थी तो कम समय लगा है, ठीक है। मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछ रही हूँ। एक तो ये बताना है आपको, फिस्कल स्टेबिलिटी डेवलपमेंट काउंसिल, इसका चेयरमैन कौन होता है? इसका चेयरमैन कौन होता है, ठीक है। दूसरी बात आपको ये बतानी है कि boat annuity model, boat annuity model में टोल कौन कलेक्ट करता है? टोल कलेक्शन का काम किसका होता है, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चन के आंसर मैं कमेंट सेक्शन में इंतजार करूंगी आप लोगों के कमेंट्स का। आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा और कुछ जानकारी मिली। बहुत ज्यादा न्यूज आज नहीं थी, पर जितनी भी थी हमने की। Thank you so much, take care, bye bye.